Hello friends, W S Cube Tech इस प्रोग्रामिंग चैनल पर मैं मनीष केलोत आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आ रहा हूं ऑपरेटर्स का सेकंड पार्ट। हमने लास्ट लेक्चर में ऑपरेटर्स जो है स्टार्ट किया था और कुछ जो है बेसिक ऑपरेटर हमने डिस्कस किए थे। आज जो है नेक्स्ट जो ऑपरेटर्स की कैटेगरी है उसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम डिस्कस कर रहे हैं कंडीशनल ऑपरेटर के बारे में, ठीक है। कंडीशनल ऑपरेटर को फ्रेंड्स टर्नरी ऑपरेटर भी कहा जाता है, ठीक है। टर्नरी ऑपरेटर कह दीजिए या कंडीशनल ऑपरेटर कह दीजिए, ठीक है। और फ्रेंड्स ये एक ही ऐसा ऑपरेटर है जो कैसा है, तीन आर्ग्यूमेंट लेता है। अभी तक हमने जितने ऑपरेटर डिस्कस किए या अब जो आगे करेंगे वो सारे कैसे थे, या तो यूनरी ऑपरेटर थे या बाइनरी ऑपरेटर थे। लेकिन जो कंडीशनल ऑपरेटर है या तो वो फ्रेंड्स एक ही जो है आ, एक ही ऐसा ऑपरेटर है जो तीन आर्ग्यूमेंट लेता है, ठीक है। इसका सिंटेक्स कुछ इस तरह से है फ्रेंड्स। ऑपरेटर क्या है, आप क्वेश्चन मार्क और कोलोन। सिंटेक्स मैं आपको बता देता हूं। हम यहाँ पे एक एक्सप्रेशन है हमारे पास में, ठीक है, और इस एक्सप्रेशन का आउटपुट जो भी होगा, ठीक है, जो भी होगा, या तो वो ट्रू होगा या वो क्या होगा, फॉल्स होगा, ठीक है। The output of this expression is either the true और फॉल्स। अगर इस एक्सप्रेशन का आउटपुट जो है ट्रू होता है फ्रेंड्स, तो ये एक्सप्रेशन वन के ऊपर जंप करेगा। लेकिन अगर इस एक्सप्रेशन का आउटपुट फॉल्स होता है तो ये एक्सप्रेशन टू के ऊपर जंप करेगा, ठीक है। एक्सप्रेशन का आउटपुट अगर ट्रू है तो एक्सप्रेशन वन के ऊपर जंप करेगा, एक्सप्रेशन का आउटपुट अगर फॉल्स है तो एक्सप्रेशन टू के ऊपर जंप करेगा, ठीक है। एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए हमारे पास में एक वेरिएबल है a is equal to ten, ठीक है, एक वेरिएबल है a is equal to ten, okay. तो यहाँ मैंने कंडीशनल ऑपरेटर लगाया और एक वेरिएबल ले लेता हूँ, लेट से मैक्स के वेरिएबल ले लेता हूँ, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स लेट से मैं कहता हूँ कि a greater than ten question mark hundred और टू हंड्रेड, ठीक है। ये मैंने एक कंडीशन लिखी है। अब आप यहाँ देखिए a की वैल्यू क्या है हमारे पास में, a की वैल्यू कितनी है, टेन है। नाउ टेन ग्रेटर देन टेन, ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है? ऑब्वियसली बात है ये कंडीशन कैसी है, फॉल्स है। अब जब कंडीशन फॉल्स होगी तो ये कहाँ जंप करेगा, यहां पर, ठीक है। तो जो 200 है वो किस में ट्रांसफर हो जाएगा, मैक्स में। तो मैक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, 200, ठीक है। अब मान लीजिए मैं यहाँ पर इक्वल टू लगा देता हूँ, ठीक है, या मैं इस ए की वैल्यू को मैं 20 कर देता हूँ, ओके। तो 20 ग्रेटर देन 10, 20 ग्रेटर देन 10, अब ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है? ऑब्वियसली बात है कंडीशन ट्रू है। जब कंडीशन ट्रू है तो कहाँ जंप करेगा, यहाँ पर। तो अब जो है मैक्स में क्या ट्रांसफर हो जाएगा, 100। पहले क्या हो रहा था, 200।
ठीक है। सो अब आपको आई थिंक वर्किंग समझ में आ गया होगा कि ये बेसिकली कंडीशनल ऑपरेटर किस तरह से काम करता है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये तीन आर्ग्यूमेंट लेता है, so this one is the first, second और थर्ड आर्ग्यूमेंट, तीन आर्ग्यूमेंट लेता है, इसे टर्नरी ऑपरेटर कहा जाता है। ये एक ही ऐसा ऑपरेटर है जो तीन आर्ग्यूमेंट लेता है, बाकी सारे कैसे ऑपरेटर हैं, या तो यूनरी है या वो कैसे है, बाइनरी है। ठीक है। नाउ फ्रेंड्स यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है, मैं आपको बता देता हूँ, इंटरव्यू के लिए क्वेश्चन बनता है कि जैसे मान लीजिए आपके पास में दो नंबर हैं, ए और a is equal to a is equal to ten और b is equal to twenty। ये आपके पास में दो नंबर है, आपको पता करना है कि दो नंबर में से कौन सा बड़ा है। ठीक है, बट आपको इफ एल्स का यूज में नहीं करना है। आगे हम कंडीशनल स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो उसमें हम इफ एल्स का कंसेप्ट पढ़ेंगे। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि आपको बिना किसी इफ एल्स के यूज किए बिना, या फिर आपको ये क्वेश्चन जो है एक लाइन में ही सॉल्व करना है, तो आप किस तरह से करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लेंगे किसकी, कंडीशनल ऑपरेटर की हेल्प लेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा friends, a greater than b, अगर ये कंडीशन ट्रू है, ठीक है, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो यहाँ इसमें से बड़ा कौन हुआ फ्रेंड्स, ऑब्वियसली बात है बी बड़ा हुआ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, सॉरी बी नहीं, ए बड़ा हो गया, ठीक है, यहाँ ए बड़ा हो गया, और नहीं तो कौन, बी बड़ा है। और यहाँ से जो वैल्यू रिटर्न होगी उसको हम एक वेरिएबल में सेव कर लेंगे, लेट से मैक्स नाम के वेरिएबल में। अब यहाँ से आप इजीली पता कर सकते हैं कि इन दोनों नंबर में से बड़ा कौन होगा। ठीक है, तो अगर मैं इसमें बात करूं ए की वैल्यू 10 है, बी की वैल्यू 20 है, तो ये कंडीशन कैसी हो गई, फॉल्स हो गई। तो ये कहाँ जंप करेगा, यहाँ जंप करेगा। बी की जो भी वैल्यू है 20 वो मैक्स में ट्रांसफर हो जाएगी। तो देखिए आप दोनों नंबर में से आपने बड़ा पता कर लिया without using the if else concept. और फ्रेंड्स यही कंसेप्ट अगर तीन वेरिएबल के लिए होता, ठीक है, तीन वेरिएबल के लिए होता कि तीन वेरिएबल में से आपको मैक्सिमम पता करना है। मान लीजिए मैं वेरिएबल लेता हूँ a is equal to ten, b is equal to twenty and c is equal to fifteen। ये मैंने तीन वेरिएबल लिए और इन तीन वेरिएबल में से मुझे पता करना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, बट हमको कंडीशनल ऑपरेटर की हेल्प लेनी है, इफ एल्स की हेल्प नहीं लेनी है। तो हम कैसे करेंगे फ्रेंड्स, इसको सॉल्व करने के लिए हम यूज में लेंगे नेस्टिंग का concept, nesting of conditional operator. ठीक है, इसका यूज में लेंगे नेस्टिंग का। तो आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स मैं नेस्टिंग कैसे करता हूँ। सबसे पहले मैं वेरिएबल ए और बी की बात करता हूँ। मैंने माना कि इन तीनों में से जो है सबसे बड़ा जो है वो कौन है, वेरिएबल ए है। कौन है सबसे बड़ा, वेरिएबल ए है। ठीक है, तो अगर ए सबसे बड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है उसको सी से भी बड़ा होना पड़ेगा और बी से भी बड़ा होना पड़ेगा। सही बात है। सबसे मैंने माना कि ए कौन, ए सबसे यहाँ पे बड़ा वेरिएबल है। ठीक है, तो यहाँ पे तो ए सबसे बड़ा है तो उसको अब सी से भी बड़ा होना पड़ेगा, ए ग्रेटर देन सी। इस कंडीशन में कौन बड़ा हो जाएगा, ए, नहीं तो सी। अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई तो ऑब्वियस सी बात है कौन बड़ा होगा, बी बड़ा होगा। अब यहाँ पे कोलोन लगा के हम बी के लिए सॉल्व करेंगे, तो b greater than c question mark b otherwise c।
और ये पूरी एक्सप्रेशन का जो आउटपुट है मैं एक वेरिएबल मैक्स में ट्रांसफर कर लेता हूँ। So friends this is called as the nesting of conditional operator. आपने क्या किया कि एक कंडीशनल ऑपरेटर के अंदर कंडीशनल ऑपरेटर अप्लाई किया है। तो अब मैं इस एग्जांपल को इस कंडीशन में सेटिस्फाई करता हूँ। ठीक है, सबसे पहले ए और बी की वैल्यू कितनी है, 10 और 20। तो 10 ग्रेटर देन 20 कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। जब कंडीशन फॉल्स होगा तो कहाँ जंप होगा, यहाँ पे जंप होगा। ठीक है, उसके बाद में हम बी और सी में चेक कर रहे हैं। B greater than C, B की वैल्यू कितनी है 20 ग्रेटर देन सी, सी की वैल्यू है 15। कंडीशन ट्रू, जब कंडीशन ट्रू है तो कहाँ पे जंप होगा, यहाँ पे बी में। और जो बी की वैल्यू है वो कहाँ ट्रांसफर हो जाएगी, मैक्स नाम के वेरिएबल में। तो सबसे बड़ा कौन हो गया फ्रेंड्स, 20, जो बी की वैल्यू है। अब आपने देखा कि तीन वेरिएबल में से हमने मैक्सिमम पता कर लिया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नॉर्मली पूछा जाता है कि तीनों वेरिएबल में से मैक्सिमम कैसे पता करें, बट हमको इफ एल्स का कंसेप्ट यूज में नहीं करना है। एक सिंगल लाइन में ये क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए। तो by by this way you can easily solve this type of questions. आप इसको प्रैक्टिकली भी इंप्लीमेंट करके देखिएगा, अलग अलग वैल्यूज से लेके देखिएगा, ताकि आपको कंसेप्ट पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं friends. This is all about the conditional operator. अब मैं बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स असाइनमेंट ऑपरेटर की। असाइनमेंट ऑपरेटर हम रेगुलरली यूज कर रहे हैं। ठीक है, और जो असाइनमेंट ऑपरेटर होता है फ्रेंड्स, जैसे मैंने लिखा x इक्वल टू फाइव, उसकी प्रायोरिटी कहाँ से होती है, राइट से लेफ्ट होती है, ना कि लेफ्ट से राइट होती है। हमेशा प्रायोरिटी कहाँ से होगी, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ठीक है, सो दिस इजी ऑपरेटर। और अब देखिए यहाँ पर एक एक्सप्रेशन लिखी है x is equal to y is equal to z is equal to three. तो इसका मतलब ये है कि 3 पहले z में भी ट्रांसफर होगा, y में भी ट्रांसफर होगा और x में भी ट्रांसफर होगा। अगर इसका हम इंटरनल आर्किटेक्चर देखें तो कुछ इस तरह का होता है। ठीक है, लेकिन फ्रेंड्स ये लिखना गलत है, x is equal to three is equal to five. अगर आप ऐसा लिखेंगे तो यहाँ पे एरर आ जाएगी, ये गलत है, क्योंकि कोई कांस्टेंट को हम कांस्टेंट में कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, क्योंकि कांस्टेंट तो फिक्स है। आप 5 को 3 कैसे बना सकते हैं या 3 को 5 कैसे बना सकते हैं, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि कांस्टेंट की वैल्यू फिक्स होती है, कभी चेंज नहीं हो सकती वो। तो यहाँ पे आपको एक वेरिएबल लिखना ही पड़ेगा, अगर आप वेरिएबल नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे एरर आ जाएगी। ठीक है, so this statement is wrong, this statement is perfect. यहाँ पे क्या होगा, तीनों की वैल्यू एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यू क्या होगी, 3 ट्रांसफर हो जाएगी। ठीक है, क्लियर। नाउ फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ कंपाउंड असाइनमेंट Operators. यहाँ बेसिकली कंपाउंड देखिए, ये सारे जो Operators मैंने यहाँ लिस्टिंग की है कैसे हैं, कंपाउंड असाइनमेंट Operators हैं। Plus equal to, minus equal to, asterisk equal to, divide equal to, mod, M percent. ठीक है, ये सारे कैसे हैं, कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर है। ठीक है, सो कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर को हम यूज कैसे करते हैं? मान लीजिए आपने लिखा a plus equal to b, ठीक है, a plus equal to b। अब कंपाइलर क्या करेगा, इसका इंटरनल जो एक्सपांशन होगा वो किस तरह से होगा, इस तरह से होगा, a is equal to a plus b, a is equal to a plus b। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में और इक्वल टू के राइट हैंड साइड में दोनों फ्रेंड्स, दोनों अगर सेम वेरिएबल है तो आप इसको इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने लिखा x is equal to x minus y, ये मैंने लिखा, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन को मैं शॉर्ट फॉर्म में x minus equal to y लिख सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट ये मैं कब लिख सकता हूं, कंडीशन क्या है कि इक्वल टू के इधर और इक्वल टू के इधर, लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में दोनों जो ऑपरेंट है वो बिल्कुल सेम होने चाहिए। अगर मान लीजिए इस टाइप की एक्सप्रेशन है x is equal to y plus z, ठीक है, इस टाइप की एक्सप्रेशन है, तो आप ये शॉर्ट फॉर्म में नहीं लिख सकते, तब ये गलत हो जाएगा। ओके, तो कंडीशन समझ में आ गई कि कब आप शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं, और इन शॉर्ट फॉर्म को ही हम क्या कह रहे हैं, compound assignment operator. Basically assignment operator ही है, बट उसके पहले हमने कुछ और Operators ऐड करके इसको क्या बना दिया, कंपाउंड बना दिया, ठीक है। फ्रेंड्स, लास्ट जो कैटेगरी है Operators की वो है बिटवाइज ऑपरेटर। फ्रेंड्स, जैसे कि नाम से इंप्लीमेंट हो रहा है बिटवाइज, बिटवाइज, ये सारे जो Operators हैं बिट लेवल पर काम करते हैं। बिट लेवल पर काम करने का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे बिटवाइज प्रोग्रामिंग होती है that only performs in zeros and ones, nothing else, only zeros and ones, nothing else, ठीक है। तो जैसा कि हमने लॉजिकल Operators पढ़े थे, रिलेशनल ऑपरेटर पढ़े थे, और हमने ये देखा था कि रिलेशनल और लॉजिकल ऑपरेटर का जो आउटपुट है फ्रेंड्स वो हमेशा क्या होगा, या तो जीरो होगा या वन होगा, इसके अलावा और कुछ भी नहीं हो सकता, है ना। बट बिटवाइज जो ऑपरेटर है उनका आउटपुट कुछ भी हो सकता है। पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो नंबर हमें दे रखा है उसको बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। बाइनरी में जो है कैलकुलेशन होगी, उसके बाद में उस नंबर को वापस से डेसिमल में कन्वर्ट करके हमारा आंसर आएगा, ठीक है। So friends, these are all operators related to the bitwise operator. और इसको फर्स्ट हम कहेंगे बिटवाइज एंड। देखिए मैंने आपको ये भी पढ़ाया था, ये क्या है, लॉजिकल एंड, और ये क्या है, बिटवाइज एंड। बहुत फर्क है फ्रेंड्स दोनों में, ध्यान रखिएगा। This is the logical and, this is the bitwise and, ठीक है। This is the bitwise और XOR, ones complement, left shift and right shift, ठीक है। सो वन बाय वन इनको हम फ्रेंड्स रीड करते हैं। फर्स्ट हम बात करेंगे बिटवाइज एंड और और एक्सॉर ऑपरेटर की, ठीक है। तो ये टेबल मैंने आपके सामने रखी है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ दो वेरिएबल हमने लिए हैं। अगर हम दो वेरिएबल लेंगे तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने होंगे, यहाँ पे चार होंगे। अगर हम तीन वेरिएबल लेंगे तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने होंगे, आठ होंगे। अगर हम चार वेरिएबल लेंगे तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने होंगे, सोलह होंगे।
ठीक है। नाउ फ्रेंड्स दो वेरिएबल हैं, चार कॉम्बिनेशन हमने ले लिए हैं और एंड बिटवाइज एंड अगर हमने यहाँ पे परफॉर्म लगाया तो फ्रेंड्स इसका सीधा सा कंसेप्ट है कि अगर दोनों इनपुट में से एक भी इनपुट अगर जीरो है तो ओवरऑल आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। दोनों इनपुट में से अगर दोनों ही वन है तो ही आउटपुट वन आएगा, अदरवाइज सारे केसेस में आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, इसी तरह से अगर मैं और की बात करूं, बिटवाइज फ्रेंड्स और की बात करूं तो दोनों इनपुट में से अगर एक भी इनपुट अगर वन है तो ओवरऑल आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। अदरवाइज अगर दोनों इनपुट जीरो है तो ही आउटपुट जीरो आएगा। ओके, दोनों इनपुट वन है तो ही आउटपुट ट्रू है, अदरवाइज फॉल्स है। एक्सॉर ऑपरेटर की बात करूं फ्रेंड्स, एक्सॉर ऑपरेटर में क्या होता है कि दोनों इनपुट अगर सेम है, या तो दोनों इनपुट जीरो है या दोनों इनपुट वन है, दोनों इनपुट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। अगर दोनों इनपुट सेम है तो आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा, अदरवाइज सारे केसेस में क्या आउटपुट आएगा, वन आएगा। ठीक है, सो ये टेबल आपको लर्न हो गई। अब मैं आपको प्रैक्टिकली एग्जांपल को सॉल्व करके बताता हूं कि ये इसका आउटपुट कैसे आएगा। ठीक है, सबसे पहले बात करें, हम एक दो नंबर लिए हैं, a is equal to thirteen and b is equal to twenty five। ठीक है, और इसका जो बाइनरी है वो एट बिट में मैंने यहाँ पे लिख लिया है। आपको डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करना आना चाहिए, ठीक है, तभी आप इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, बिटवाइज ऑपरेटर को सॉल्व कर पाएंगे। ओके, सो फ्रेंड्स थर्टीन का जो बाइनरी है वो मैंने यहाँ पे लिख रहा हूँ वन वन जीरो वन, ठीक है, एट फोर टू वन, आठ और चार बारह और एक तेरह। और इसी तरह से ट्वेंटी फाइव का जो बाइनरी है वो भी मैं लिख रहा हूँ वन वन जीरो जीरो वन, ठीक है। तो दोनों जो नंबर दे रखे हैं उसका हमने क्या किया, बाइनरी यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, नाउ फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पे ए बिटवाइज एंड बी करूं तो आउटपुट क्या आएगा, ठीक है, तो उसी टेबल को फॉलो करते हुए हमें सॉल्व करना है जो मैंने आपको लास्ट टेबल यहाँ पे बताई है। एंड के केस में सिंगल अगर जीरो है तो ओवरऑल आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, अदरवाइज सारे केसेस में वन आएगा। तो ये one zero zero one zero और ये सारे जीरो है ही है। तो फ्रेंड्स ये क्या हो गया, एट फोर टू वन के अकॉर्डिंग कितना आंसर आ गया, आठ और एक नौ। तो ए एंड बी का आंसर क्या आएगा, नौ आ जाएगा। ठीक है, अब मैं बात करूं फ्रेंड्स के यहाँ पर अगर ए बिटवाइज और हम परफॉर्म करते तो आउटपुट क्या आता। और में केसेस में क्या होता है कि अगर सिंगल इनपुट वन है तो ओवरऑल आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। सो यहाँ पे one zero one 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 और ये तीनों जीरो। ओके, अब इसको हम देखेंगे तो एट फोर टू वन और सोलह, ठीक है, इसको हम जोड़ लेंगे।
सोलह और आठ चौबीस, ठीक है, चौबीस और चार अट्ठाईस और एक उनतीस, ठीक है, कितना आया इसका आंसर? ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अगर मैं यहाँ पे ए एक्सॉर बी ऑपरेशन परफॉर्म करूं तो आउटपुट कितना आएगा, ठीक है, इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। एक्सॉर के केस में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर दोनों इनपुट सेम है तो आउटपुट जीरो आएगा, अदरवाइज क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ दोनों इनपुट सेम है, जीरो, ये जीरो, देन वन, यहाँ पे जीरो और फिर ये वन, ठीक है। तो तीन जगह जो है यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर तीनों इनपुट सेम है, इसलिए यहाँ पे जीरो आ गया और दो बाकी दोनों केसेस में क्या आ गया, वन आ गया, और यहाँ पर भी क्या होगा, जीरो होगा। तो फ्रेंड्स एट फोर टू वन के अकॉर्डिंग और सिक्सटीन की सोलह और चार हो गए बीस, ठीक है। तो ए एक्सॉर बी का आउटपुट क्या आएगा, ट्वेंटी, ठीक है। सो फ्रेंड्स इंटरनल लेवल पर कुछ इस तरह से कैलकुलेशन होती है और हमारे पास में ये रिजल्ट आता है। आप इसको प्रैक्टिकली कंपाइलर पर परफॉर्म करके देखिएगा, आउटपुट यही आएगा। लेकिन मैं आपको इंटरनली बता रहा हूं कि ये कैलकुलेशन होती कैसे है। पहले नंबर बाइनरी में कन्वर्ट होगा और जो रिजल्ट आएगा उसको वापस से हम डेसिमल में कन्वर्ट करके आउटपुट यहाँ पे शो करते हैं, ठीक है। So friends this is all about the bitwise and or and XOR operator, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स किसकी, कॉम्प्लीमेंट की, ठीक है। ये कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर है और कैसा है, वंस कॉम्प्लीमेंट, वंस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। वंस कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, वन को जीरो कर दे और जीरो को वन कर दे, वन को जीरो, जीरो को वन, यही होता है वंस कॉम्प्लीमेंट का मतलब। और जो टूस जो कॉम्प्लीमेंट होता है उसका मतलब क्या होता है, ones complement plus one, ones complement plus one, ठीक है। ये बेसिक टर्म्स हैं, बेसिक टॉपिक्स हैं जो आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ते हैं। तो वंस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, कन्वर्ट करना है बिट को, वन को जीरो में, जीरो को वन में, टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, वंस कॉम्प्लीमेंट प्लस वन, ठीक है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि वंस कॉम्प्लीमेंट हम निकालते कैसे हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैं एक नंबर लेता हूँ a is equal to five, ठीक है। हमें क्या करना है, इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है ए का और उसको हमने बी में स्टोर कर दिया, ठीक है। तो मैं फाइव का तो पहले एट बिट में यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन कर लेता हूँ, ओके। फाइव का हम किस तरह से लिखेंगे, एट फोर टू वन के अकॉर्डिंग चार और एक पाँच, सो जीरो वन जीरो वन, ठीक है। और ये बाकी सारे क्या हो जाएंगे, यहाँ पे जीरो हो जाएंगे, ठीक है। अब कॉम्प्लीमेंट के अकॉर्डिंग तो क्या है कि आपको वन को जीरो और जीरो को वन करना है, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पर फिर से कॉम्प्लीमेंट करूंगा, ये हमारा a is equal to five है और यहाँ मैं कर रहा हूँ कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो सारे जीरोस वन हो जाएंगे और सारे वन क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे।
ओके, अब आप कहेंगे कि इसको आप जो है डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, बट फ्रेंड्स आप ध्यान से देखें कि ये जो साइन बिट है, ये जो साइन बिट है ये वन हो गया है, और साइन बिट के वन होने का ये मतलब है कि ये नंबर अब कैसा है, नेगेटिव नंबर है। कैसा है ये? नेगेटिव नंबर है। और फ्रेंड्स जो हमारा कंप्यूटर है वो नेगेटिव नंबर को टूस कॉम्प्लीमेंट में रिप्रेजेंट करता है। किसमें रिप्रेजेंट करता है? टूस कॉम्प्लीमेंट में। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो नंबर आया है अपन के पास में, इसको वापस से टूस कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट करना है। तो वापस से हम क्या करेंगे, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। मैं आपको इंटरनल डिटेल बता रहा हूं कि किस तरह से ये आंसर आता है, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक भी आपको बताऊंगा अभी। सो, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट करेंगे, अगेन ये सारे जीरो हो जाएंगे। ओके, ये सारे जीरो हो गए, जीरो वन हो गए, वन जीरो हो गए। अब इस वंस कॉम्प्लीमेंट में हमें क्या करना है, वन ऐड करना है, ठीक है, वन को ऐड करना है। तो यहां से मैं इसको रफ कर देता हूं। आंसर क्या आया है हमारे पास में, zero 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 one zero one, और इसमें हमें एक ऐड करना है। तो वन वन हो गया जीरो। ये मैं बाइनरी एडिशन परफॉर्म कर रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है, बाइनरी एडिशन। यहाँ पे वन, ये हो गया वन, देन यहाँ वन, और ये सारे कैसे हो गए, जीरो हो गए, ठीक है। तो बाइनरी में ये नंबर रिप्रेजेंट किसको करता है, बाइनरी में ये रिप्रेजेंट करेगा किसको, एट फोर टू वन को अकॉर्डिंग देखूं तो चार और दो कितने हो जाएंगे, छह। लेकिन ये छह भी कैसा है, माइनस में का है, क्योंकि इसकी क्या बिट थी, साइन बिट वन थी। तो आंसर क्या आ गया हमारे पास में, माइनस का सिक्स। अगर हमने इनपुट दिया फाइव तो आंसर क्या आया मेरे पास में, माइनस का सिक्स, ठीक है। तो अब मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताता हूं। शॉर्ट ट्रिक क्या है कि कोई भी नंबर है उसका आप कॉम्प्लीमेंट निकाल रहे हैं तो उसका कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, minus of N plus one. ये कॉम्प्लीमेंट निकालने का फॉर्मूला है, ठीक है। आपने नंबर क्या दिया, फाइव, ठीक है। तो आप यहाँ फॉर्मूले में रख के देख लीजिए, फाइव प्लस वन कितना हो गया, सिक्स, लेकिन आगे माइनस है तो क्या आंसर आएगा, माइनस का सिक्स, ठीक है। तो मैंने आपको इंटरनल डिटेल भी बता दी कि कैसे ये कैलकुलेशन होती है और फॉर्मूला शॉर्ट ट्रिक भी मैंने आपको बता दी। अब डायरेक्टली आप जो है फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, आगे हम बढ़ते हैं शिफ्टिंग ऑपरेटर की तरफ, left shift operator and the right shift operator. Okay, Now friends, left shift operator is indicated by this symbol. या हमें दो बार जो है लेस देन लगाना है, इससे क्या बन जाएगा, ये लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर बनेगा, ठीक है। अब इस ये लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर है क्या, बेसिकली ये दोनों शिफ्टिंग Operators हैं। तो मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लेता हूँ, मान लीजिए एग्जांपल मैंने लिया a is equal to twelve, ठीक है। और इसको लिखने का सिंटेक्स क्या है, आप लिखेंगे a लेफ्ट शिफ्ट, आपने लिखा लेट से यहाँ पे वन, ठीक है। अब ये वन लिखने का मतलब क्या है, वन लिखने का क्या मतलब है आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हमें ए का क्या करना है, बाइनरी निकालना है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि बिटवाइज ऑपरेटर सारे बिट लेवल पर सॉल्व होते हैं। सो एट फोर टू वन के अकॉर्डिंग इसका हम बाइनरी निकालेंगे। आठ और चार कितने हो गए, बारह, तो वन वन को मैं यहाँ वन वन सेट कर दूंगा और यहाँ पे जीरो जीरो सेट कर दूंगा, ठीक है। एट बिट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे लिखता हूँ उसको, सो zero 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 one one zero zero, ठीक है। ये हो गया ट्वेल्व का बाइनरी। अब आप क्या लिखा है यहाँ पे कि लेफ्ट शिफ्ट वन, इसका मतलब क्या है कि एक बिट, सारी एक एक बिट को आपको लेफ्ट से एक एक शिफ्ट करना है। अगर यहाँ पे दो लिखा होता तो हमको दो दो बिट शिफ्ट करते, तीन लिखा होता तो हम तीन बिट शिफ्ट करते। तो यहाँ पर अगर वन लिखा है तो उसको क्या करना है, हमें एक लेफ्ट की तरफ सारे बिट्स को क्या करना है, शिफ्टिंग करनी है। ओके, सो लेफ्ट की तरफ से हम शिफ्टिंग करेंगे। यहाँ पर ये बिट क्या हो जाएगी, डिस्कार्ड हो जाएगी, ये बिट यहाँ पर आ जाएगी, ये यहाँ पर, ये सारे बिट्स लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो जाएगी। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक बिट क्या होगी, नई ऐड होगी जिसको हम जीरो कंसिडर करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर एक बिट ये नई ऐड हो गई, ओके, और ये बिट इधर ट्रांसफर हो चुकी है, बाकी सारे क्या है, जीरो आ गए। आ, दो बिट होगी, यहाँ पे भी जीरो आएगा और यहाँ पे फ्रेंड्स आएगा वन आएगा, ठीक है। यहाँ मैं वन कर देता हूँ, ये वन है, ठीक है। सो डिजिट क्या बनी, वन वन जीरो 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 और यहाँ पे थ्री टाइम्स वन। अब इसका हम जो है डेसिमल अगर निकालें तो क्या होगा, मैं आपको बता देता हूँ। एट फोर टू वन और सिक्सटीन, सिक्सटीन और एट कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ये हो गया ट्वेंटी फोर, ओके। अब लेट से मैं इसको एक बार और शिफ्ट करता हूँ, ए लेफ्ट शिफ्ट टू, पहले एक बार शिफ्ट कर दिया, अगर मान लीजिए दो बार शिफ्ट करने के लिए कहते हैं तो एक बार तो हम शिफ्ट कर चुके हैं, अब फिर से मैं इसको एक बार और शिफ्ट करता हूँ, ठीक है, ओके। तो ये एक नई बिट इधर से ऐड हो जाएगी, तीन बिट पहले से जीरो है ही है, उसके बाद में डबल वन और जीरो जीरो। अब अगर इसका आप डेसिमल देखें फ्रेंड्स तो वो होगा फोर्टी एट।
आप देख लीजिए ये हो जाएगा 8421, ये 16 और 32, 32 और 16 कितने हो जाएंगे 48। ठीक है, तो आप देख रहे हैं एक से शिफ्ट किया मैंने तो कितना आया 24, फिर से एक से शिफ्ट किया कितना आया 48। तो मैं ये कह सकता हूं कि left shift operator is nothing but the multiply by 2 operator, multiply by 2 operator. 12 multiply by 2 किया 24, फिर से एक शिफ्ट किया 24, 24 को मल्टीप्लाई बाय 2 किया तो 48। तो ये मल्टीप्लाई होते रहेंगे जितने से आप शिफ्ट करते रहेंगे। ठीक है, तो ये मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक भी बता दी, इंटरनल डिटेल मैंने आपको बता दिया कि ये प्रोग्राम जो है इंटरनली जावा, सॉरी, जो C Programmer है, कंपाइलर है, उसको कैसे सॉल्व करता है। अब जैसे मैं आपके सामने एक और क्वेश्चन रखूं, a is equal to 13, और मैं आपसे पूछूं कि a लेफ्ट शिफ्ट 3 कितना होगा, तो ऐसे थोड़ी है कि आप बार बार में इतना डिटेल में सॉल्व करेंगे, नहीं, आपको क्या करना है, बस मल्टीप्लाई बाय 2 करते रहना है और कुछ भी नहीं करना है। जैसे 13 है, एक बार शिफ्ट करेंगे तो 13 को मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे, 13 दूना 26, फिर से एक बार करेंगे 26 दूना 52, ये हो जाएगा 52, फिर से एक बार शिफ्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा 104। तो ये रिजल्ट आएगा ए लेफ्ट शिफ्ट 3 का। इजीली आपने सॉल्व कर लिया बिना किसी इंटरनल डिटेल के। तो this one is a left shift operator. क्या कहा मैंने, left shift operator is nothing but the multiply by 2 operator. Okay, और फ्रेंड्स इसका जस्ट रिवर्स क्या है, राइट शिफ्ट ऑपरेटर। ठीक है, राइट शिफ्ट ऑपरेटर में क्या होगा, अगर left shift operator multiply by 2 है तो राइट शिफ्ट ऑपरेटर क्या हो जाएगा, divide by 2, it is the divide by 2। अब जो है हम बिट्स की शिफ्टिंग कैसे करेंगे, राइट में करेंगे, राइट में बिट, बिट्स की शिफ्टिंग करेंगे। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए मैं कहूँ कि ए की वैल्यू मान लीजिए, अ, 12 है, ओके, और मैं आपसे कहूँ कि ए राइट शिफ्ट 3 कितना होगा, ए राइट शिफ्ट 3 कितना होगा, तो जवाब क्या देंगे आप, पहले ए को आप एक बार शिफ्ट करेंगे, 12 है, ओके, ये 12 एक बार शिफ्ट किया मतलब डिवाइड बाय 2, तो कितना हो गया 6। फिर से एक बार और शिफ्ट किया, ये एक बार शिफ्ट हुआ है, फिर से एक बार और शिफ्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा 3। लेकिन फिर से अब एक बार और शिफ्ट करेंगे तो आंसर फ्रेंड्स 1.5 नहीं आएगा, यहां पर जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो डिस्कार्ड हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा हमारे पास में 1। ये कब, जब मैं 12 को 3 से राइट शिफ्ट कर रहा हूं। तो याद क्या रखना है कि right shift operator is nothing but the divide by 2 operator and left shift operator is nothing but the multiply by 2 operator.
ठीक है। सो फ्रेंड्स ये थे ऑपरेटर्स की सारी कैटेगरीज, डिटेल में मैंने आपको बता दिया। ऑपरेटर्स का जो चैप्टर है वो यहीं पे एंड होता है, ठीक है। आई होप के फ्रेंड्स इन दो लेक्चर से जो ऑपरेटर्स को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, part 1 और पार्ट 2, इन दोनों की हेल्प से आपको ऑपरेटर का कंसेप्ट C Programming Language में क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for watching this video.